नमस्कार दोस्तों, फाइनली BSNL ने एक नया रिकॉर्ड बना दिया है, क्योंकि पहली ऐसी कंपनी बन गई है BSNL जिसका आप मोबाइल टावर देख के ही पहचान लेंगे कि हाँ ये BSNL का मोबाइल टावर है। मतलब यह है कि BSNL ने फर्स्ट टाइम अपना नाम शो किया है मोबाइल टावर पे, जिससे कि आपको मालूम चल पाएगा एक्चुअली क्या आपके नियरेस्ट लोकेशन में BSNL का टावर है या नहीं है। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो नाम को लेके बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी होती है, स्पेशली जियो की बात करें, एयरटेल की बात करें, वीआई की बात करें, इंडस टावर की बात करें, जो अदर्स कंपनियाँ अपने मोबाइल टावर सर्विस प्रोवाइड करवाती हैं वो कभी भी मेंशन नहीं करती। क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ी बात ये होती है कि मेंशन करने से एक तो ये क्लियरिटी हो जाती है कस्टमर को कि मेरे नियरेस्ट कोई टावर है या नहीं है। दूसरी बात यह है कि वहाँ पे कंप्लेंट राइज होना बहुत ज़्यादा शुरू हो जाती है। बट BSNL ने बहुत बड़ा एक कह सकते हैं कि पत्थर अपने दिल पे रख के अब मेंशन कर दिया है, जो कि कह सकते हैं कि एक नया रिकॉर्ड है इंडिया के लिए। लेकिन यहाँ पे टेक्निक जो है वो हमें टाटा कंसल्टेंसी सर्विस की देखने के लिए मिलती है। इस यूनिक वर्क को लेके डायरेक्टली प्रेजेंस होगी लोगों के बीच में कि अरे ये तो BSNL का टावर है। क्योंकि यहाँ पे सबसे अच्छी बात यह है जो BSNL टावर अभी अपग्रेड हो रहे हो जिन पे आपको ये लोगो देखने के लिए मिलता है, मतलब आपको BSNL 4G network वहाँ पे मिल रहे हैं और अच्छे खासे मल्टीपल इंटरफेरेंस में मिल रहे हैं। थोड़ी सी प्रॉब्लम यह है कि तब आप 100-150 मीटर दूर हो जाते हैं, फिर आप घर के अंदर जा रहे हैं तो वहाँ पे अभी ध्वस्त दिखाई देते हैं, लेकिन बहुत स्पीड से वर्क चल रहा है। दूसरी सबसे अच्छी बात यह है कि आप मोबाइल टावर को, मतलब आप अराउंड मैं बात करूं कि 30 या 20 मीटर दूर हैं या 30 या 40 मीटर भी दूर हैं, तो आराम से टावर के ऊपर देख के ही आप पहचान सकते हैं कि, क्योंकि लोगो अच्छा खासा बड़ा देखने के लिए मिलता है BSNL का, जिससे कि हमें क्लियरली मालूम चलता है कि हाँ ये BSNL का सेल है, जिससे कि आप ग्राउंड लेवल पर खड़े होकर देख सकते हैं हाँ ये तो BSNL का टावर है। मतलब अब सिम पोर्ट करवाने का टाइम आ चुका है, तीन ऑपरेटर्स के अलावा भी अब फोर्थ हमारे पास ऑप्शन है। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि BSNL अभी अपनी 4G service किस किस स्पेक्ट्रम पे प्रोवाइड करवा रहा है, जिस पे कि आपको एक अच्छी स्पीड देखने के लिए मिलती है। क्योंकि हमें ऑलरेडी मालूम है कि BSNL के पास जो प्रीमियम टेलीकॉम का स्पेक्ट्रम है 5G को लेके स्पेशली बात की जाए तो 700 मेगाहर्ट्ज़ वो ऑलरेडी BSNL के पास रिजर्व है, जिसमें कि वो आपको जल्दी 4G से 5G में अपग्रेड करके एक हाईएस्ट स्पीड प्रोवाइड करवाएगा। लेकिन अब तक जो हमने, क्योंकि जियो के पास ही है 700 मेगाहर्ट्ज़ का स्पेक्ट्रम, जो अब तक हमने ट्राई किया है वो 200 Mbps की, मतलब इससे ऊपर हो सकती है, लेकिन मेरी तब मैं मल्टीपल इंटरफेरेंस में आता हूँ वहाँ पे 200 से लेके 250, और आज की डेट में बात करी जाए तो सिर्फ ये 55 Mbps की स्पीड रह गई है। लेकिन मैक्सिमम जितनी मैंने देखी है वो 200 Mbps की स्पीड देखी है। तब आप 700 मेगाहर्ट्ज़ पे कनेक्ट होते हैं स्पेशली 5G network पे, तो मल्टीपल इंटरफेरेंस के अंदर भी एटलीस्ट आपकी 200 मैक्सिमम Mbps की स्पीड मिल जाती है।
लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो 4G network की कि BSNL ने एक्चुअली कौन कौन से स्पेक्ट्रम यूज़ किए हैं, क्योंकि सबसे पहली जो BSNL की सर्विस है जो लोग बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे, मैं खुद भी कर रहा था कि एटलीस्ट LTE service चालू हो चुकी है BSNL की। मतलब यह है कि अब आप वाईफाई कॉलिंग भी कर पाएंगे, लेकिन अभी थोड़ा सा अपग्रेडेशन में ये ऑप्शन इनेबल नहीं हुआ है। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले तीन या चार महीने में ये इस ऑप्शन में इनेबल हो जाएगा, जिसके बाद कि आपके पास मोबाइल में नेटवर्क नहीं भी आ रहे तब भी वो प्रॉपर तरीके से आप कॉलिंग कर पाएंगे, मतलब over the internet calling possible हो पाएगी। लेकिन यहाँ पे जो हमें बैंड देखने के लिए मिलता है LTE 2100 देखने के लिए मिलता है, जिसकी हमें मैक्सिमम स्पीड जो देखने के लिए मिलती है मतलब 40-45 Mbps की स्पीड देखने के लिए मिलती है। लेकिन ये जो टेस्ट है वो मैंने भीड़ भाड़ में नहीं किया है, ये बिल्कुल सन्नाटे इलाके में किया है, अपनी सिटी में किया है। क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो जैसे ही आप ज़्यादा रश वाले इलाके में जाते हैं तो वहाँ पे <laughs> स्पीड जो है पूरी तरीके से ध्वस्त हो जाती है। लेकिन मुझे ये समझ में आया नैनीताल में स्पीड ऑलरेडी ध्वस्त थी, लेकिन वो कैसे पॉसिबल है, क्योंकि बहुत ही मुझे लगता है कि दो से तीन परसेंट लोग ही होंगे जो BSNL की सिम चला रहे होंगे और उस पर वो इंटरनेट चला रहे हो, तो उस पर मुझे और ज़्यादा डाउट है। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि आपको अपलोडिंग स्पीड भी मतलब बहुत बड़ा डिफरेंस दिखाई देता है। लेकिन दूसरा और सेकंड जो बैंड आपको देखने के लिए मिलता है BSNL की 4G service के लिए, वो प्रीमियम ही स्पेक्ट्रम है जो कि 700 मेगाहर्ट्ज़ बैंड के साथ आता है। मतलब BSNL करंटली तौर पे भी अपनी 4G service के लिए 2100 मेगाहर्ट्ज़ एंड दूसरा 700 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम यूज़ कर रहा है। लेकिन तब हम इस पे स्पीड टेस्ट करते हैं, ये भी जो टेस्ट है वो ज़्यादा घनी आबादी में नहीं है, ये एक कह सकते हैं कि एक तो थोड़े से कस्बे टाइप में, दूसरा कि वहाँ पे 4G user अभी करंटली तौर पे कितने हैं वो कहना मुश्किल है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर जो BSNL की सर्विस यूज़ कर रहे होंगे वो अपने फीचर फ़ोन के अंदर ही यूज़ कर रहे होंगे। तो 700 मेगाहर्ट्ज़ पे जो हमें मैक्सिमम डाउनलोडिंग स्पीड देखने के लिए मिली वो हंड्रेड मतलब ten M B P S, hundred नहीं टेन एम बी पी एस की देखने के लिए मिली और अपलोडिंग स्पीड उससे ज़्यादा ध्वस्त थी। लेकिन मैं ये कहूँ कि अभी अपग्रेडेशन में चल रहा है, एक प्रॉपर स्पीड नहीं मिल पाई है। और BSNL की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि वो अभी ये डिसाइड नहीं कर पा रहा है क्या ये 4G जो स्पीड हम प्रोवाइड करवा रहे हैं वो पूरी तरीके से श्योरली मैक्सिमम दे रहे हैं, क्योंकि ZTE से भी हेल्प मांगे जिससे कि और ज़्यादा अच्छी तरीके से आपको स्पीड भेजी जा सके। लेकिन आप भी थोड़ी सी हेल्प कर सकते हैं जिससे कि आपको मालूम चल पाएगा कि आपकी सिटी में एक्चुअली सात सौ मेगाहर्ट्ज़ पर कितनी स्पीड मिल रही है। तो आपकी लोकेशन में अच्छी तरीके से अपडेट हो चुका है। तो इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा WhatsApp group, channel and number तीनों मिल जाएंगे, जिसपे कि आप ज्वाइन भी हो सकते हो और हमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी भेज सकते हैं, जिससे कि हम आने वाली वीडियो में उन्हें ऐड करें और ज़्यादा लोगों तक एक्चुअल कंडीशन मालूम चल सके BSNL 4G network की। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि जिसमें कि आप मतलब नेट मॉन्स्टर एप्लीकेशन आती है जिसमें कि आप स्पेक्ट्रम की इंक्वायरी कर सकते हैं कि ये स्पेक्ट्रम एक्चुअली आपके मोबाइल फ़ोन में कनेक्ट है और कितनी स्पीड आ रही है, क्योंकि हमने मैक्सिमम स्पीड बता दी लेकिन ये एक्चुअली मैक्सिमम नहीं होना चाहिए, क्योंकि अभी BSNL 4G जो है बहुत ज़्यादा लिमिटेड लोग चला रहे हैं, तो एटलीस्ट सौ डेढ़ सौ एम बी पी एस तक की आना चाहिए BSNL 4G network पे। लेकिन अभी थोड़ी सी क्या है तो कम्युनिकेशन ब्रेक है स्पीड को लेकर, लेकिन देखते हैं किस तरीके से अब फाइनलाइज अपग्रेड किया जाता है और स्पीड कस्टमर को और अच्छी मिल पाती है। क्या मैं जियो 5G को छोड़ के BSNL 4G पे आ पाऊंगा, एक सबसे बड़ा सवाल वो है, उसे आपको रेगुलर अपडेट करते रहेंगे। बस एक छोटा सा काम जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।